शास्त्रों के अनुसार ग्रहण का हमारे जीवन पर भी गहरा असर होता है। सूर्य और चंद्र ग्रहण दोनों को लेकर अलग-अलग मान्यता है। इस नए साल में भी चार ग्रहण लगने वाले हैं। आइए इस साल यानी दो हज़ार चौबीस में लगने वाले सूर्य और चंद्र ग्रहण के बारे में जानें। मध्य प्रदेश के उज्जैन में जीवाजी वेधशाला के एक वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार दो हज़ार चौबीस में चार ग्रहण होंगे, जिनमें एक पूर्ण सूर्य ग्रहण भी शामिल है, लेकिन उनमें से कोई भी भारत में दिखाई नहीं देगा। वेधशाला के अधीक्षक और खगोल शास्त्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद गुप्ता ने कहा कि दो हज़ार चौबीस में ग्रहणों की शुरुआत पच्चीस मार्च को उपछाया चंद्र ग्रहण से होगी। उपछाया चंद्र ग्रहण तब लगता है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा लगभग एक सीधी रेखा में आ जाते हैं। खगोल शास्त्री ने आगे कहा कि साल का ये पहला ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि इस खगोलीय घटना के समय देश में दिन का समय होगा। वहीं आठ और नौ अप्रैल की मध्यरात्रि को पूर्ण सूर्य ग्रहण लगेगा और ये भी भारत में दिखाई नहीं देगा। वहीं अठारह सितंबर की सुबह होने वाले आंशिक चंद्र ग्रहण भी भारत में दिखाई नहीं देगा। देश में खगोल विज्ञान के प्रति उत्साह रखने वाले दो और तीन अक्टूबर की मध्यरात्रि को भी सूर्य ग्रहण को देखने से वंचित रहेंगे। नए साल का पहला सूर्य ग्रहण प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, दक्षिण पश्चिम यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, पश्चिम एशिया में देखा जा सकेगा। वहीं ज्योतिषों की माने तो गर्भवती महिलाओं को सूर्य या चंद्र ग्रहण के समय कैंची, सुई, ब्लेड या चाकू का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में ग्रहण के दौरान काटने की मनाही है। ऐसा करने से बच्चे में शारीरिक या मानसिक विकृति हो सकती है। शास्त्र की माने तो गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान फल, फूल, पत्ते या लकड़ी नहीं तोड़नी चाहिए। ऐसा करने से ग्रहण दोष लगता है। सूर्य या चंद्र ग्रहण के दौरान पूजा पाठ समेत कोई भी धार्मिक या शुभ काम नहीं करना चाहिए। शास्त्र में ग्रहण के समय शुभ काम करने की मनाही है। सूर्य या चंद्र ग्रहण के समय भूल कर भी भोजन नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय राहु केतु का नकारात्मक प्रभाव पृथ्वी पर पड़ता है। साथ ही ग्रहण से भोजन दूषित हो जाता है। वहीं ग्रहण के समय भोजन करने से स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है। ग्रहण के दौरान खाना न पकाएं। धार्मिक मान्यता है कि तुलसी दल से राहु और केतु का प्रभाव क्षीण हो जाता है, इसीलिए भूख लगने पर तुलसी दल युक्त चीजें ही खाएं। वहीं ग्रहण के समय घर में रहना चाहिए।